मध्यपदेश के जन प्रिय मुख्य मंत्री, जिन्होंने मध्यपदेश को एक मिमारू राज्य से बहार निकाल कर विक्सित राज्य की और ले जाने में बहुत बड़ा योगदान दिया है, ऐसे स्रिमान सिवरा सिंग जी, मोधी जी की मंत्री परिशद में मेरे साथी, भई इको सेट कराओ इसका, मोधी जी की मंत्री परिशद में मेरे साथी, श्री अजय कुमार मिश्र जी, श्री निशित प्रामानिक जी, मध्यप्रदेश के गुरू मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा जी, बी पी आर एंडी के डी जी, बाला जी श्री वास्ताव जी, श्री निरत सिंहा जी, और आज इब पुलीस विज्ञान कॉंग्रेस के अंदर पधारे हुए सभी प्रतिभागी भाईयों और बेहनों, मध्यप्रदेश के सभी अतिकारी गां। आज 48-वी अखिल भारतिय पुलीस विज्ञान कॉंग्रेस अभी से सुभारंभ होकर दो दिन तक चलती रहेगी। अलग-अलग विशयों पर यहां पर चर्चा होनी है। स्रीबाला जी ने बहुत विश्टरूत रूप से इसकी रूपरेखा आप लोगों के सामने रखी है। तो मैं इसमें जाना नहीं चाहता। परन्तु लखनोव पुलीस कॉंग्रेस के बाद यह पुलीस साइन्स कॉंग्रेस जो मध्यपदेश में हो रही है। बीच में हमारा देश और दुनिया एक बहुत कठीन काल से गुजरे हैं। सदी की सबसे भीषण और जानलेवा महामारी का सामना देश ने किया है, दुनिया ने किया है। दुनिया में देश में लाखों लोग रुत्यू के सरण हुए हैं। और कोरोना के समय में देश बर में लगबग चार लाग से अधिक पूलिस कर्मी और C.A.P.F. के कर्मचारी अधिकारी भी संक्रमित हुए। लगबग 2700 से ज्यादा लोगों की मृत्यू भी हुए। और इस कालखन के दोरान देश की पूलिस का एक अलग प्रकार का चहरा देश की जनता के सामने आया है। पूलिस का कारिय कभी भी प्रसंसा के पात्र है इस प्रकार की बात बहुत लंबे समय से सुनाई नहीं पड़ती थी। मगर मैं आप देश भर के पूलिस बल को अभिगंदन देना चाहता हूँ कि जहां पर भी जाते हैं पूलिस बल की कोरोना की कारिवाही की भूरी भूरी प्रसंसा हो। पूलिस का एक मानविय चहरा और आपदा के समय पूलिस क्या कर सकती हैं। इसका एक उत्कृष्ट और सरानी उदाहन देश की जनता के समक्स सभी बलों ने कोई आयोजन के बगर सभावगत ही जो पूलिस का सभाव होता है हर व्यक्ति को मदद करना इसका प्रदसन करते हुए सब के सामने रखा हैं। मैं आज जो 2712 जवान अपनी ड्यूटी निभाते निभाते प्रथम पंक्ति में महमारी का सामना करते करते अपनी जान गवाएं हैं। और सभी को विनम्ञण सध्यनुजली भी देना चाहता हु। क्योंकि उन्होंने कोरोना का सामना प्रथम पंक्ति में रहकर करा, लोगों को मदद करने के लिए किया, किसी को खाना पहुंचाने ते वक्त कोरोना लग गया, किसी को असपताल ले जाने वक्त ले गया, और वो भी मृत्यू की सरण में जए हूँ वो सभी परिवारों के प्रति भी मैं अपनी सम्वेदना प्रकट करना चाहता हूँ और ये सभी 2712 जवानों के प्रति स्रद्धान जली अर्पिप करता हूँ मित्रो आज अखिल भरतिय पूलिस विज्ञान कॉंग्रेस जो हो रही है इसका आगाज हो रहा है अखिल भरतिय विज्ञान कॉंग्रेस का पूरे देश की पूलिसिंग में बहुत महत्वपून योगदान है हमारे सम्विधान में पूलिस को राज्यों का सब्जेक्ट आंतरिक सुलक्सा को राज्यों का विशय वाना गया है और यह सर्वता ठीक ही भी है इसमें कोई बढ़लाव की जरूरत नहीं है परन्तु जब सम्विधान बना तब से लेकर राद तक देश के अपराद और देश के पूलिस के सामने बहुत बड़ी चुनोती आई है अपराद की दुनिया के में बहुत नहीं नहीं आयाम भी जुड़ गए है और कुछ चीजे ऐसी उभर कर आई है जिसमें देश भर की पूलिस को एक वाक्यता के साथ काम करना पड़ेगा एक दूसरे के साथ सामन जैसे से काम करना पड़ेगा अन्य था आप इसकी वुष चुनोतियों का सामना नहीं कर सकते और दूसरी और कानून और विवस्ता राज्य का विशा है तो पूलिस राज्यों की चुनुवी सरकार के निर्देशन में चलती है तूसर बहुत बड़ा संकट होता है संकलन का एक समान डिस्पॉन का जैसे नौर्थीष ठीएटर है आप राज्य है आप राज्य सरकार है आप राज्यों के पूलिस के अलग अलग यूनिट है मगर एक समान चुनोती है हथ्यारी ग्रूपों की वामपंथी उग्रवाद का ख्षेत्र है कई सारे राज्य मध्य भारत में और पूर्वी भारत में इसकी चपेट में थे वहाँ पर भी राज्य अलग-अलग है मगर चुनोती एक समान है उन लोगों के बीच में, वामपंथी उग्रवादियों के बीच में उनका कोई समविदान नहीं है वो एक कड़ी से काम करते हैं एक सब जूड कर करते हैं तो उसका सामना पूलिस कैसे करेगी इसके लिए समन्वय की जरूरत है एक निति की जरूरत है और एक वाक्यता की भी जरूरत है. जैसे देश के पूर्वी ख्शेत्र में गुष्पेट, देश के पस्चिमी ख्शेत्र में जहाँ-जहाँ हमारी पडोसियों से सीमा लगती है, वहाँ ड्रॉन से नकली नोटों का ड्रॉप करना, हत्यारों का ड्रॉपिंग, ड्रॉन से हमले इस सारी चुनोतिया एक नहीं अनेक राज्यों के सामने एक समान प्रकार से है अगर राज्य की पूलिस आइसोलेशन में काम करती है तो इस सारी चुनोतियों का हम सामना धंग से नहीं कर सकते हैं तो सम्विधान को बदलने की जरूरत नहीं है परन्तु अखिल भारतिय पूलिस विज्ञान कॉंग्रेस और डीजी कॉंफरेंस जैसे मिटिंगों के माध्यम से उपकरणों के माध्यम से कुछ राज्यम मिलकर अपने क्षेत्र विशेश की समस्याओं का यहां चर्चा कर सकते हैं एक समान निती बना सकते हैं और कुछ पूरे देश भर के सामने चुनोतियां हैं जैसे ड्रग्स हवाला ट्रांजेक्शन्स साइबर फ्रोड्स साइबर फ्रोड्स में आज जारखन में बैठकर कोई मदब देश के व्यक्ति के साथ चिटिंग कर सकता है तो कुछ देश भर के पूलिस के सामने समान चैलेंजीज हैं उसके लिए विचार वीमर्स कहां हो उसके लिए साजा रन निती कहां बने उसके लिए एक वाक्यता के साथ काम करने के लिए समवाद का मध्यम क्या हो तो मैं मानता हूं कि पूलिस विज्ञान कॉंग्रेश जो है इसके लिए बहुत आइडियल फोरम है और बीपी आरेंडी के तत्वाधान में जो मिटिंग होती है वो हमारी ए लैकुना को बहुत अच्छे तरीके से भर कर समान प्रकार की चुनोतियों को देज भर की पूलिस को एक प्लेटफरम पला कर इसका सामना करने का एक प्लेटफरम उपलब्द कराती है और उस दुरुष्टी से मेरा बीपी आरेंडी को आगरह भी है कि इसके कारेक्रमों की रचना इसके सत्रों की रचना जब की जाए तब समान प्रकार के चुनोतियों का सामना करने के लिए देज भर की पूलिस की एक रन्निती हो इस विशय को भी बहुत अच्छे तरीके से आपके सत्र में, आपके चर्चा सत्र में और आपके निसकर्षों के अंदर भी इसको जगए देनी ताई है। अधतन टेकनोलोजी से अब वो लेस होते जा रहे हैं। और यह बहुत जरूरी है कि पुलिस अपरादी से दो कदम आगे रहे हैं। ये टेक्नोलोजी के संस्कार नहीं जाते हैं हम नए प्रकार के अपरादों के खिलाप नहीं लड़ सकते हैं और इसके लिए भी बीपी आरेंडी ने एक प्लेटफॉर्म उपलब्द कराया है देर सारी संगोष्टियों के माध्यम से ट्रेनिंग के विशय करना ट्रेनिंग के विशय के अंदर चुनोतियों को एड्रेस कर लेना और चर्चा सत्रों से समाधान डून कर इसको भी ट्रेनिंग के अंदर समाहित करना और देश की पुलीसिंग में दिरे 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 देश भर के देश की पुलिस ने, यह परिवर्तन विगत दस सालों में हम अच्छे से देख रहे हैं, यह भी पुलिस साइंस कॉंग्रेस का एक उद्देश है, यह दोनों उद्देशों से, ओल इंडिया पुलिस साइंस कॉंग्रेस का महत्व भी है, और इसके बगेर हम देश की आंतरिक सुरक्षा को सुनिश्चित नहीं कर सकते हैं, मित्रों मैं आज यहां आया हूँ, तब आप सब के सामने एक बात निश्चित करना चाहता हूँ, कि विगत आठ साल तो देश के प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रुतों में भारत सरकार चली, और यह आठ सालों में कई सालों से लंबित हमारे तीन ऐसे ख्षेत्र थे, जो नासूर बने हुए थे, जो हमारे लिए आंतरिक सुरक्षा के लिए खत्रा बने हुए थे, एक कस्मीर की समस्या, एक वामपन्थी उग्रवाद की समस्या, और नौठी सेत्र में नार्कोटिक्स और हत्यारी ग्रूपों की समस्या, कई सालों से हम इसको देख रहे हैं, यहां कुछ रिटायर्ड अधिकारी भी है, उन्होंने जब सर्विस में जॉइन हुए तो तब यह समस्या सुनी हुगी रिटायर हुए तब यह इसको टाटा करकर निकले हुगे, बहुत पुरानी समस्या थी, मगर आज मैं संतोस के साथ कह सकता हूँ, यह तीनों थीटर के अंदर नरेंद्र मोधी सरकार ने बहुत तरीके से, सातत्य पूर्ण तरीके से, वैज्यानिक तरीके से समस्याओं को एड्रेस करती हुए, लगबग इस समस्याओं के समाधान की दिशा में काफी बड़ी सफलता हालत करे। चाहे वो कस्मीर की समस्याओं हो, चाहे वामपन्ती उग्रवाद की समस्याओं हो, चाहे नॉर्थ हिस्ट के अंदर हथ्यारी गूर्पों की बाद हो। देर सारे हथ्यारी ग्रूपों ने हथ्यार डाले मेंश्रीम के अंदर आये हैं धारा 370 जाने के बाद कस्मीर के अंदर एक नया उत्सा उमंग विकास की एक नए यूग की शुरुवात हुई आतंकवाद के उपर हमारी सुरक्सा एजन्सियों का बिलकुल कमांडिंग वर्चसवाद दिखाई पड़ सकता है और वामपन्थी उग्रवाद भी समाप्त होने की दिशा में आगे बढ़ा हरा है मध्यपति जैसे राज्य तो वामपन्थी उग्रवाद से लगबग लगबग बहार ही निकल गए यह जो परिवर्तन आया है यह परिवर्तन इसलिए आया है कि समस्या को उसका विसलेशन करकर समझ कर इसके उपायों की गहन चर्चा करकर सात्यत्य पून तरीके से एक रणन कि देश्बर की राज्य की पूलीसों के सामने पूलीस विभागों के सामने भी जो समस्या हैं उसमें भी अपसर बदलते रहें मगर पूलीस की रणनिती न बढ़ले इसमें सात्यत्य बहुत जरूरी होता है सभी पूलीस विभाग के मुख्याओं ने अपने यहां दस साल की पूलीस की रणनिती और इसका सालाना रिव्यू करने की प्रथा इंस्ट्यूट्रिस्नलाइज करनी चाहिए जिससे नए DGP आये तब हो इसको इससे आगे बढ़ाए और जब सालाना रिववू करोगे तब जो उसमें कम्यां होगी इसका भी रिववू होगा जो सफल मुद्धे होगे इसका भी रिवू होगा और एक नहीं रणीती माइनर चेंज इसके साथ आगे के साल के साथ बनालोगे वो बहुत जरूरी है क्योंकि अब कुछ क्राइम ऐसे आ गए हैं जिसके सामने पूलिस के मॉडरनाईजेशन और ट्रेनिंग के बगर पूलिस के राज्य के भीतर समनवे के बगर और पूलिस के राज्य के बाहर समनवे के बगर और टेक्नोलोजी को आत्मसात करे बगर लड़ पाना असंभव है चाहे वो नार्कोटिक्स का मसला हो चाहे वो फिक करणसी का मसला हो चाहे हवाला ट्रांजेक्शन से देश विरोधी गतिविदी करने वाले लोगों के पास पैसा पहुंचाने का मसला हो चाहे साइबर क्राइम हो चाहे हथियारो के सीमा पार से आने का मसला हो इस सारी समस्या ऐसी है जिसका समधान सात्य पूर्ण रन निती से ही होता है मैं उदान के तौर पर कहना चाहूँगा जिनकी समुद्री सिमा जुबी है ऐसे राज्यों में एक रन निती बन सकती है क्या कि सागर के सटे हुए जिलो में इसी प्रकार के स्पी का एपोइन्मेंट होगा इसमें केज ग्रूप तो हो जाए इसमें परफॉमांस के पेरामिटर तही हो जाए इसके अंदर परफॉमांस के रिभ्यू का प्रवीजन हो जो जमीनी सिमा के जिल्ले है इसके लिए भी थानों तक की व्यवस्ता बाकि अंदर में जो होता है हो करते रहे पर्नु जो सेंसिटिव प्षेतर है उसके अंदर एपुन्मेंट के लिए एक सात्य पूर्ण रणनी थी बनानी पड़ेगी आतांकवाद विरोधी जितनी भी संस्ता है चाहिए थी इसो एटी एसो बड़े सहरों में क्राइम ब्रांचो यह अंतरिक सुरक्षा की दुरुष्ट्री से बड़ी सेंसिटिव जगे होती है इसके पोस्टिंग के लिए भी रादनितिक स्तर पर और स्टेट पूलिस के डीजी के स्तर पर एक सेंसिटिवनेस खड़ी करनी परे तभी जाकर इस सारी समस्याओं के खिलाब हम लड़ पाएंगे मोदी जी ने इसके लिए एक पूलिस टेक्नोलोजी मिसन की घोशना करी है इसका एक कच्चा खाका गुरू मंत्राले ने बना लिया है उसके बाद में हम विपी आरेंडी के थूँ साथ को के सुझाओं के लिए राज्यों की पूलिस को भी पहुचाएंगे इसके माध्यम से धेर सारी चीजे एक समान रुप से पूरा देश की पूलिस का हर्थाना सज्ज हो सके देश बर में एक ही प्रकार की वारलेस सिस्टिम हो देश बर में एक ही प्रकार के CCTV कैमेराज लगे एनालिसिस करने वाले सौप्वर देश बर की पूलिस के साथ पास एक ही प्रकार के हो एक्सेंज अप इंफरमेशन के सारी सुविदाय हो हो, Automatic Exchange of Information, and Access to Data का अधिकार भी देश की हर पूलिस को हो, इस प्रकार की व्यवस्ता हमें Technology Mission के माध्यम से करना चाहते हैं, मुए बड़ा असानवित हूं मोदी जी की कलपना से, कि इससे देश का बहुत बड़ा भाइदा होगा, मित्रो आज प्रकासन धेड़ सारे पांच किये हैं, इसके बारे में डिटेल बताया गया है, मैं इसमें कुछ यादा कहना नहीं चाहता हूं, परन्तु मेरा एक, आप सभी से आग्रह है, कि इस प्रकासनों की स्टड़ी करने वारी एक टोली, हर राज्य में यंग पुलीस अपसरों की बनाने चाहिए, इसका स्टड़ी करकर, इसकी जिस्ट बना कर कम से कम एस, जो बड़ा परिश्रम करके बनाए हैं, अगर वो प्रैक्टिकल पुलीसिंग को देखने वाले व्यक्ति के तक नहीं पुहंते हैं, और वो उसको गंबीरता से नहीं लेता है, तो पूरी एक्सरसाइस के कोई माइने नहीं रह जाते हैं, मुझे लगता है कि इस दिशा में हर राज्य की पुलीस ने एक टीम अपने यहां यंग अपसरकी बनानी चाहिए, जो सारे प्रकासनों को ढंग से देखे, इसकी जीष्ट बनाएं, और एस्पी और इसके उपर के हर पुलीस अदिकारी को वो जीष्ट बेजें, काफी लोग पढ़ेंगे, सब पढ़ेंगे ऐसा तो मैं नहीं कहता है, मगर काफी लोग पढ़ेंगे, और जो पढ़ेंगे, इसमें से कुछ लोग तीज कामल भी करेंगे, तो कुछ तो सुदर जाएगा, अभी मैं एक टीवी इंटर्वी देख रहा था, उसमें एक सुन्दर वाक्य मैंने सुना, डाटा नया विज्ञान है, और बीग डाटा में सभी समस्याओ का समधान है, इस वाक्य को देश भर की पूलिस ने आत्मसाथ करना चाहिए, भारत सरकार ने धेर सारी सुविदाय खड़ी करी, मगर वो पॉपिलर नहीं है, जैसे मैं एक छोटी सी चीज कहना चाहता हूँ आप लोगों को, हमारे पास अब सब थाने, देश के 93 प्रत्सत से ज्यादा थाने, CCTNS से जूर जैं, उनकी FIR सारी वहां पोच जाते हैं, इसका डेटा उपलब्द है, एनालिटिक टूल आपके पास उपलब्द है, आप आपके राज्य के आसपास के चाहर राज्यों के क्राइम का श्टड करना, यहां से अगर हम संतोस मानेंगे, तो यह कभी नहीं होगा, मैं आगे इस विशाय को चूंगा, परन्तु मैं हमेशा कहता हूं कि हमारी देश की पूलिस पर एक आरोप होता है, कभी तो नो एक्सन का आरोप होता है, कि पूलिस मुकदर सक बनी हैं, और कभी एक्स्ट् डालनी चाहिए, कि जस्ट एक्सन, स्वाभाविक प्रतिक्रिया हो जाए, और वो तभी होती है, जब सिस्ट्म व्यक्ति न निर्वर हो, व्यक्ति सिस्ट्म पर निर्वर हो, अगर थानेदार के स्वभाव पर आप छोड़ दोगे, तो नो एक्सन भी आएगा, और स्ट्रिम पर थानेदार निर्वर होता, तो होगा तो जस्ट एक्सन आएगा, छोटी सी बात है, मगर घौर करने जैसी बात है, अगर यह हम पूलीसिंग के सवभाव में डालते हैं, तो बहुत बड़ा परिवर्तन आने की संभाव ना है, मेरी दुरुष्टी से पूलीस व पूलीस यह दोनों विशय विचार करने जैसे, सांस POR PULिस और सांस OOP पूलीस यह दोनों विशय पर हमने ड़ंग से विचार करना पड़ेगा, तभी जाकर हम देश के सामने आती हुई चुणोत्यों को टेकल कर पाएंगे, मित्रू हमारा देश, हमारे देश के पास काभी सारा है, डेमोक्रेसी है, डेमोग्रफी है, डिविडेंड है, डिमांड है, डिसिसिवनेस भी है अब और भारत के डेस्टिनी को बदलने का हमारा निर्धार भी है, तभी संबह हो सकता है जब हमारी आंतरिक सुरक्षा हम मजबूत करना है, आंतरिक सुरक्षा को मजबूत करन करना पड़ेगा अच्छी टेकनोलोजी से लेस करना पड़ेगा और उनकी हेल्प के लिए एक अच्छे सिस्टिम बनाने पड़ेंगे तब जाकर यह संभव है और मोदी जी ने जो स्मार्ट पुलिसिंग की संकल्पना हमारे सामने रखी है वो तभी जाकर चरितार्थ हो सकती आगर मैंने कहा डाटा में बड़ी ताकत है अभी हमारे 16,000 से ज्यादा पुलिस टेशन ओनलाइन हो चुके हैं इसका डेटा हरोज इखटा हो रहा है और NCRB ने CCTNS द्वरा राज्यस्तर पर नौ सेवाओं को उपलप्त करा है मेरा आगरा है कि यह सेवाओं को आप पॉप्रिलर करें जनता में भी और पुलिस में भी है जैसे वेहिकल अनोसी का एक सिस्टिम है इसकी अंदर चेसिस नंबर डालते ही अब आपको कॉंप्यूटर बता देता है कि चोरी की हुई कार है या नहीं है आपको आश्चरेल होगा सेकंड हैंड कारों के मार्केट में धडलने से कार चोरी करने वाले थोड़ा फरजी टाइप का नंबर बंबर चेंज करकर कार को बेच कर निकल जाते हैं यह सिस्टीम इंट्रिडीस करने के बाद लगबग 9000 से ज्यादा चोरी की हुई कारों को स्पॉर्ट पर पकड़ा गया है और खरीदने वालों को चोरी हुई कार खरीदने से बचाया गया है अगर इस सिस्टीम इतनी पॉप्यूलर नहीं इतने बड़े देश में 9000 का अंखड़ा डेड़ साल में संतोज जनक नहीं है कौन इसको नीचे तक पहुँचाएगा और ऐसी कॉन्फरेंस के माध्यम से ही ऐसी चर्चा होकर यह नीचे परकोलेट हुई मिसिंग पर्षन सर्च का जो हमारा सर्च एंजिन बनाया है एंसी आर्बी ने अपने डिटा में से ही खंगाल कर निकाला है अब तक 14,000 लोग डूण निकाले है मगर यह भी आंकड़ा परियाप नहीं है एक नफीस करकर सेवा भी हम आगे ले जाने वाले हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ देश बरकी पुलीस के पास करोडों में फिंगर्प्रिंट का डिटा है एंसी आर्बी के पास भी डेड़ करोड के आसपास है थोड़ा विस्तार होगा मगर मैं डिटेल में जरूर बताना चाहूँगा क्योंकि यह पॉपिलर करने जैसी सिस्टिम्स है अभी हम क्या करते हैं कि यह गर पर चोरी हुई या खून हुए धाड हुगई तो वहाँ से फिंगर्प्रिंट कलेक करते हैं उसमें से गर वालों के फिंगर्प्रिंट कलेक करकर तो उसको separate करकर ये गुना करने वाले के fingerprint हें पकड़ते हैं, फिर गुनेगार को पकड़ कर लाते हैं और fingerprint से match करते हैं, नफीस के माध्यम से क्या होगा, वो हर पुली स्थाने में अब उपलब्द हो सकता है, ये पूरा data, तो जैसे ही घर से चोरी करने वाले का या खून करने वाले का fingerprint उपलत हुआ, उसको computer में डालेंगे, अगर वो data में है, तो डेड़ मिनिट के अंदर वो सर्च करकर आपको नाम दे देगा कि fingerprint फलाने व्यक्ति का है, तो चोर को पकड़ कर सजा कराने के लिए fingerprint का उप्योग करने की जगे, चोर को पकड़ने के लिए ही fingerprint का उप् आपके थाने की training के अंदर का एह हिस्सा हो, इस CCTNS के जितनी भी सेवा हैं, नो की नो सिपीजन सेवाओं को हर थाने तक पहुचाने का काम देश भर की पूलिस ने करना चाहिए, इसी तरह से NIO को हम आतंकवादी मामले, नार्कोटिक्स के मामले, बम विस्फोट के मामले, विमान अफरन के मामले, ये सभी मामलों में एक डेटाबेस का स्थम्प बनाने के लिए ओरर किया है, ये भी लगबग लगबग दो-तीन महिने में समाप्त हो जाएगा, मेरा आपसे अनुरोदे सारी FIRO पर ये सारे डेटा पर स्टड़ी करने के लिए आपके आतंकवाद परोदी दस्ते को आपने एक्टिव करना चाहिए, नार्कोटिक्स के मामलों में एनसीबी को डेटाबेस तयार करने के लिए का है, और आईसीजीएस के अंदर इंटर ऑपरेटेबल क्रिमिनल जस्तिस सिस्टिम के अंदर भी धेर सारा डेटा तयार हुआ है, ये और अपरा ये मैंने साइंस फॉर पुलिस के लिए कहा है, साइंस ओप पुलिस, इसके लिए मेडिकल साइंस, फॉरेंट्सिक साइंस, मेनेजमेंट साइंस, आर्म साइंस और कॉम्मिनिकेशन साइंस, ये सारे विज्ञान के उप्योग को, ये पुलिस के यही विज्ञान है, इसको हम और मोधी सरकार ने दो बड़े कदम उठाए है निशनल फॉरेंटिक साइंस लबरेटरी बनाई है अरे युनिरसिटी बनाई है जिसके अब तक साथ राज्यों में एफिलेटेड कॉलेज खुल गई है शीवराज्जी भी यहां खुलने वाले मध्यपदेश में बोपाल के अ और IPC, CRPC के जो amendments आने वाले हैं इसमें 6 साल से ज्यादा सजा वाले सभी गुनाओं में फॉरेंटिक साइविडेंस को हम कंपलसरी करने वाले है मगर यह करना है तो आपके पास इसके लिए train manpower चाहिए कहां से आएगा इसलिए advance में फॉरेंटिक साइंस उनिरसिटी बनाई ह और रक्सा सक्ती उनिरसिटी भी रक्सा के साथ जुड़े विज्यान के सारे मामलों के एक्सपर्ट खड़े करने के लिए बनाई है मेरा तो सभी राज्यों के महानिर्देशों को से निवेदन है कि आपके राज्य में दोनों इनिवर्सिटी के एफिलेटेड कॉलेज का आग्रह आपकी राज्यसर्थारों को करिए जिसे पुलीस के क्षेत्र में एक्सपर्ट आपको अवेलेबल होगा एक बात समच लिजेगा अंग्रे जोक के जमाने के डंडे के पुलीसिंग का यूग अब समाप्त हो गाया अब नौलेज बेज पुलीसिंग करना पड़ेगा एविडेंस बेज पुलीसिंग करना पड़ेगा और तर्क के आधार पर पुलीसिंग करना पड़ेगा और इसमें साइन्स पुलीस के साइन्स को भी हमने बदलना पड़ेगा राज्यों में अनेग प्रकार के CCTV लगे हैं पुलिस कंट्रोल रूम से इन CCTV की कोई कन्नेक्टिविटी नहीं प्राविर्स उसाइटी नहीं लगा दिये बस अडेपल लग गए है मुन्सिपल कॉर्परेशन नहीं लगा दिये हैं कमिस्नरेट नहीं लगा रहे हैं कोई रेलवे के लगे हैं मगर डीजीपी के कंट्रोल में किसी का कनेक्टिविटी नहीं है मैं तो मानता हूँ ये खर्च बेकार गया है बहुत कम खर्च के अंदर 10 परसंट खर्चे के अंदर करनेक्टिविटी हो सकते कॉमन सॉप्टिविएर हो सकता है और आपके पास ये सारी चीज़े उपलब दो इनिसिटिव लगना पड़ेगा मित्रो गत साइन्स कॉंग्रेस में लखनों में मैंने कुछ बेजिक पुलिसिंग पर कुछ मुद्दों पर काहत मैं विस्तुरूतरूप से नहीं कहूंगा परन्तु डाइरेक्टर और प्रोसिक्यूशन की जगह हर राज्यने सरजीत करनी चाहिए हो डाइरेक्टर प्रोसिक्यूशन के इंस्टिटिशन को इफेक्टिव वनाना चाहिए पुलिस बैंड, डॉक्सकोर्ड, होर्सकोर्ड, परेड इस सारे इस्चू भूल गए हम बैक्टू बेजिक्स जाना पड़ेगा और अठारा सो साथ में बनाए गए इस सारे इस्चू आज भी रिलेवन्ट है पुलिस की प्रेजन्सी लॉइन ओर्डर को अच्छा रख सकती है बीट की पेट्रोलिंग चाहे दसी लोग निकले मगर बहुत महतोपून संतोष्ट लोगों के बीच में खड़ा करती है तो मैं हरीडली फीर से सारे इस्चू रिपीट कर देता हूँ डाइरेक्टर अब प्रोक्षिक्विशन का इंस्टिट डेवलप करना बीट को पुनर्जिवित करना परेड को नियवित करना खबरी प्राणाली को पुनर्जिवित करना मैं पुनर्जिवित सोच समझ कर बूल रहा हूँ पुलीस बेंड को पुलीस का एक अंग बनाना, डॉक स्कौर्ड, हर्स्कौर्ड को पुनरजिवित करना और कॉमन सुतना प्रोटोकल को भी सिमान तिक्षेतर के अंदर हमने आगे बढ़ाना पड़ेगा। इनिसेटिव भी बारत सरकार ने लिया है। कानून बनाये गए हैं, इसको भी आपको हेल्प करनी हैं। एना ये कानून को हमने और कठोर बनाये, यूए पिये का उपियोग राज्य सरकार की पुलीस के कामों में भी उचित केसों में बढ़ाना चाहिए। संकोच नहीं करना चाहिए। मेरा आगरा है कि स्मैक की बैठब में सभी राज्यों के पुलीस महारनीर दे सकते। इनिसेटिव ले और करे। CRPC, IPC और Evidence Act में भी हम सुधार ला रहे हैं। नार्कोटिक्स की भी कॉडिनेशन की बैठब करने का जिम्मा हमने राज्यों के पुलीस मुख्याओं पर डाला है। इसमें भी इनिसेटिव लेना चाहिए। हैकेठोन करकर हमारी समस्याओं के समाधान के लिए भी हमने करना चाहिए। मित्रो एक बात मैं आप लोगों के सामने कहता हूँ। प्रोसेस और परफेक्शन इस सफलता के लिए बहुत महतोपून है। प्रोसेस और परफेक्शन इस सफलता के लिए बहुत मरतोपूर है, मगर सफलता केवल और केवल पैसन से ही आ सकती है, तो पैसन का जजबा पुलिस बल में निचे तक निर्मान करने का हम लोगों का दाहित्व है, मुझे भरोसा है कि हम इस पुलिस साइंस कॉंग्रेस से दो इनके विचार मन्थन से काफी सारी चीजे निकालेंगे, निसकर्ष भी निकालेंगे और सुधार के लिए आगे बढ़ेंगे, मैं इस कॉंफरेंस की सफलता के लिए बीपी आरेंडी के डीजी और सभी सहभाग्यों को बहुत बहुत सुबकामनाय देना चाहता हूं, गंद